लोहरदगा के कोरगो जंगल में इनकाउंटर में पुलिस ने ईनामी सब जोनल कमांडर चंद्रभान पाहन को ढेर कर दिया। वहीं पुलिस की गोली लगने से नक्सली गोविंद विरिजिया जख्मी हो गया। उसके पांव में गोली लगी है। उसे बेहतर इलाज के लिए ranchi के रिम्स में रेफर किया गया है। वहीं एक उग्रवादी दीपक जिंदा पकड़ा गया। मुठभेड़ के बाद पुलिस ने जोरदार सर्च ऑपरेशन चलाया। करीब 200 से ज्यादा शक्तिशाली IED बम मिले हैं। वहीं ढेर सारे अन्य सामान भी मिले। मारे गए चंद्रभान पाहन पर 5 लाख रुपए का इनाम था। वह कुख्यात माओवादी रविंद्र गंजू का सबसे करीबी माना जाता था। खूंखार चंद्रभान को मार गिराने के बाद से लोहरदगा पुलिस का इकबाल बुलंद है। फिलहाल मुठभेड़ को लेकर पुलिस के किसी भी छोटे बड़े अधिकारी ने कुछ भी नहीं कहा, वो खामोश है। संभावना है कि कल तक पुलिस पूरे मामले का खुलासा कर सकती है। सूत्रों के अनुसार लोहरदगा पुलिस कप्तान आर रामकुमार को गुप्त सूचना मिली थी कि बगड़ू थाना क्षेत्र के कोरगो जंगल में माओवादियों का मूवमेंट है। उनका इरादा खतरनाक है। किसी बड़ी वारदात को अंजाम देने की फिराक में जंगल में जुटे हैं। इस सूचना को उन्होंने गंभीरता से लिया। एक स्पेशल टीम बनाई गई जिसमें जिला पुलिस और सीआरपीएफ के जवानों को शामिल किया गया। डीएसपी और इंस्पेक्टर स्तर के भी कई अधिकारी इसमें शामिल थे। गठित टीम कोरगो जंगल में घुसी। पुलिस को देखते ही माओवादियों ने फायरिंग शुरू कर दी। जवाब में पुलिस ने भी मोर्चा संभाल लिया। दोनों तरफ से कई राउंड गोलियां चली। इस मुठभेड़ में ईनामी सब जोनल कमांडर चंद्रभान पाहन मारा गया। पुलिस डेड बॉडी को अपने कब्जे में लेकर उसे पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। डॉक्टरों की टीम ने पोस्टमार्टम किया। उसका वीडियो रिकॉर्डिंग भी किया गया। खबर लिखे जाने तक पुलिस जंगल में सर्च ऑपरेशन चला रही थी। ड्रैगन लाइट का इस्तेमाल किया जा रहा था। Kohram Live के लिए लोहरदगा से गौतम लेनिन की रिपोर्ट।